आप क्या पांच कारण मानेंगे मुकेश जी, बहुत शॉर्ट में?
देखिए, कारण तो बहुत क्लियर क्लियर कारण है। जैसे सबसे पहला कारण है कि सेंट्रल लीडरशिप वीक है, जो पहले मैंने कहा, और वो सेंट्रल लीडरशिप वीक होने का कारण है कि चार पावर सेंटर तो सेंटर में ही है पहला। उसके कारण क्या हो रहा है कि किसी की किसी के साथ लॉयल्टी है, किसी और किसी के साथ लॉयल्टी है। दूसरा कारण है सेम स्थिति है राज्यों के स्तर पे भी। जो तीन राज्य अभी चुनाव में गए वो तीनों राज्यों का वही हाल था, वहाँ भी दो तीन पावर सेंटर्स बने और आपस में खींचतान भी थी। तीसरा कारण बनता है कि जो एक क्रेडिबिलिटी की बात होती है, वो क्रेडिबिलिटी अभी भी कांग्रेस दे नहीं पा रही है और भारतीय जनता पार्टी इस बात में सफल हो रही है ये समझाने के लिए कि जो ये वादे कर रहे हैं ये वादा पूरा नहीं कर सकेंगे। उसका एग्जाम्पल वो हिमाचल से और कर्नाटक से देते हैं कि कर्नाटक में क्या क्या इन्होंने प्रॉमिस किया था, अभी तक कुछ नहीं किया। हिमाचल में क्या क्या बड़े बड़े प्रॉमिस किए थे वो अभी तक पूरे नहीं किए। तो क्रेडिबिलिटी एक चौ तीसरा चौथा तीसरा तीसरा मुद्दा हो जाता है। चौथा है कि संगठन के लेवल पे, संगठन जो भाजपा और आर एस एस के पास जो संगठन है और जो कार्यकर्ता हैं, वो संगठन और कार्यकर्ता, because एक पुरानी कहावत है कि कांग्रेस नेताओं की पार्टी है, जबकि भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं की पार्टी है। यहाँ तो प्रधानमंत्री और गृह मंत्री भी अपने आप को पार्टी का कार्यकर्ता मानते हैं और वो ये कहते हैं कि जो कार्य पार्टी मुझे देगी, मुझे प्रधानमंत्री का कार्य करने के लिए बोला तो मैं प्रधानमंत्री का कार्य कर रहा हूँ, मुझे गृह मंत्री। तो यहाँ हर आदमी अपने आप को कार्यकर्ता बोलता है और रोल डिफाइन करती है कलेक्टिव पार्टी। तो ये एक स्ट्रेंथ के कारण ये एक कारण है। और वैसे जो जितनी स्कीम्स थी, मतलब जैसे राजस्थान छत्तीस सॉरी मध्य प्रदेश में जो स्कीमें लाई, वो स्कीम ने भी वंडर किया है। और एकदम स्कीम के तहत ही मैं ये कहना चाहता हूँ कि महिलाओं पे जो फोकस रहा है इनका, तो महिला वोटर का आप देखिएगा राजस्थान से लेके छत्तीसगढ़ से लेकर मध्य प्रदेश तक महिला वोटर का उफान था इस चुनाव में।
महिलाओं ने साथ दिया है और महिला यूथ का भी मानते हैं,
आ, यूथ तो है, मतलब महिलाओं का देखो फिफ्टी पर महिला मतलब कि बच्ची से लेकर ये तो यूथ, महिलाओं में भी यूथ है ना, तो महिलाओं का वोट और महिलाओं का सबसे ज्यादा भरोसा जीता है पिछले नौ साल में नरेंद्र मोदी ने।
नरेंद्र मोदी ने जीता है। अच्छा, एक बात बताइए, पत्रकारों के साथ ये कहा जाता है कि उनके पास हर चीज़ का तर्क है, मतलब चुनाव से पहले कुछ और तर्क दे रहे होते हैं, यही एग्जिट पोल के भी लेकर बात हो रही थी, और चुनाव के बाद जैसे ही रिजल्ट आते हैं उनके तर्क बदल जाते हैं। तीन राज्यों, हिंदी पट्टी के तीन राज्यों में तो बीजेपी जीत गई, कांग्रेस हार गई, लेकिन जो तेलंगाना में जीत मिली है कांग्रेस को, तो उसका क्रेडिट किसको देना चाहिए?
मैं उसका क्रेडिट भी आपको ताज्जुब होगा, मेरा मानना ये मामले में थोड़ा सा अलग है।
क्यों अलग है मैं आपको बता रहा हूं। अभी आप देखिए कि तेलंगाना का जो असेंबली हाउस था, ये चुनाव के नतीजे आए उसके पहले तो क्या था, तेलंगाना में चंद्रशेखर राव को अट्ठासी सीटें थी, अट्ठासी सीट्स, कांग्रेस के पास पंद्रह बीस और भाजपा के पास एक, और उसके साथ में ए I am I am को सात सीट मिली थी। मगर जब हम देखें कि कितना वोट भाजपा को मिला था, मिली थी सिर्फ एक सीट एक सौ उन्नीस में से, उनका वोट शेयर था six point nine four percent, और ए I am I am की कितनी सीटें थी, सात, उनका वोट शेयर था two point nine seven percent. अभी इस बारी चुनाव के नतीजे देखें आप, भाजपा ने जीती है खाली नौ सीट या दस seat, A I am I am चार पे आ गई है। भाजपा का वोट शेयर क्या है, चौदह परसेंट फ्लैट। अभी चौदह परसेंट वोट शेयर जब हुए वोटों से आता है तब वो पार्टी एक थ्रेशोल्ड लेवल पे आ जाती है।
मान लिया, लेकिन अब कांग्रेस की जो जीत हुई है उसका क्रेडिट किसको ज़्यादा?
तो एक एक मिनट में लूंगा खाली। हमारे गुजरात के चुनाव में हुआ था क्या, बीजेपी की क्लीन स्वीप क्यों आई थी? उसकी वजह यह थी कि आम आदमी पार्टी ने बारह परसेंट वोट कब्जे किया था और उसकी बदौलत उनको पांच सीट मिली थी। भले भी वो जीते पांच सीट, मगर त्रिपाक्षीय जंग के अंदर वो कांग्रेस को बहुत ज्यादा हर्ट करके गए और कांग्रेस का जो सतहत्तर था वो इक्कीस पे आ गया। वैसा ही कुछ हाल वहां यहां पर चंद्रशेखर राव का हुआ है। कांग्रेस जो जीता उसकी वजह ये है, ये कुछ ऐसा नहीं है कि राहुल गांधी की पदयात्रा की वजह से वो वहां जीते और यहां हार गए। नहीं भैया, ये तो त्रिपाक्षिक जंग हुआ, वोट बढ़ गए तो जीतने के लिए तब तीन होते हैं, तब जीतने के लिए खाली चौंतीस वोट चाहिए आप।
बीजेपी की तरफ से एक बात यह भी आ रही है कि बेशक जो है हम तेलंगाना में ज़्यादा सीटें नहीं ले पाए, लेकिन आगे के लिए जो है जंग बहुत आसान हो गई है और धीरे धीरे कांग्रेस बीजेपी की ये जंग रह जाएगी।
आ, ये हो सकता है और इस बात को नकारा नहीं जाता है। और मुझे जो सर कह रहे हैं उसी लाइन पे कहूँगा कि ये एक स्ट्रैटेजिक मतलब डिफीट तो नहीं बोलेंगे, जो जो जिस हालात में बीजेपी आज है तेलंगाना में वो एक स्ट्रैटेजी के तहत है। दूसरा, लेकिन इसमें एक बड़ा इंटरेस्टिंग है कि पिछले पच्चीस तीस साल, पचास साल रादर, एक चीज़ आप मार्क कीजिएगा, जब जब जिस जिस राज्य से रीजनल पार्टी ने कांग्रेस को हटाया, वहाँ कांग्रेस वापस कभी नहीं आ पाई। वो उत्तर प्रदेश हो, बिहार हो, तमिलनाडु हो, उड़ीसा हो, जहाँ जहाँ रीजनल पार्टी ने कांग्रेस को हटाया वहाँ बीजेपी तो घुस गई, पर कांग्रेस कभी वापस नहीं आई। एक ही एग्जाम्पल था जब तेलंग टी टी टीडीपी ने कांग्रेस को हराया था यूनाइटेड आंध्रा में, और उसके बाद चंद्रबाबू नायडू की सरकार को हराकर वाई एस आर वापस आ गए थे। वो एक एक्सेप्शन है। उस एक्सेप्शन में ये एक ऐड होता है कि पहली बार, चूंकि वही राज्य है, राज्य वही रह गया, वो तेलंगाना बोलिए या आंध्रा रही है, वो वही राज्य है। तो एक तरह से ये सेकंड टाइम हुआ है कि जहां कांग्रेस ने किसी रीजनल पार्टी को, लेकिन उसी राज्य में, उसके आधे राज्य में हटा दिया उसको।
इस, इसमें भी एक बात मैं ऐड करना चाहूंगा, इन्होंने जो बताई वो कांग्रेस के आज के नेता कौन है वहां पर? रेवंत रेड्डी। रेवंत रेड्डी कौन है? वो टीडीपी के वहां कांग्रेस में आया है, he is from T D P originally. तो बात तो वहां पर तो लड़ाई जो है वो original T D P, Telugu Desam party versus Congress की ही है।
तो मतलब आप दोनों में से कोई भी राहुल गांधी की यात्रा को उसका क्रेडिट नहीं दे रहा है कि राहुल गांधी की यात्रा का भी असर पड़ा।
राहुल गांधी की यात्रा का असर ये हुआ है कि दक्षिण के अंदर भी लोग जाग गए हैं, जाग गए हैं, सनातन के विरोधियों से जाग गए हैं। दयानिधि स्टालिन के का स्टेटमेंट तो बाद में आया भैया। आप तमिलनाडु में आज जाके देखो, तमिलनाडु के दक्षिणी भाग में इस बारी अगर भाजपा चार लोकसभा सीट नहीं जीता तो आप मुझे याद करना।